नमस्का बच्चों, सागत है आप सभी का आपके अपने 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 परिक्षाप प्रस में कैसे हैं सभी अभी उत्तरपदेश पुलिस भरती बोर्ड से बहुत सारे वेकंसीज अवेटेड हैं और आप लगातार उनकी तैयारी में लगे हो फिर में वेकंसीज जब सामने नहीं आती है तो निरासा होती है और जब निरासा होती है तो हमारे पास फोन कॉल्स और मैसेज़स आपके तुरंद घूम जाते हैं और हमें परिशान करने लगते हैं लेकिन सबसे बड़ा जो हमारा करत्रव्य है वह आपको आपकी समस्याओं का समधान करना आपको सही शूसना देना कि क्या आपको करना है जब ऐसी स्थिति हो कि मन नहीं लग रहा है पढ़ने में कुछ समझ में नहीं आ रहा है कब आएगी क्या नहीं आएगी तो एक सही मांदशन आपको देना है सबसे पहले जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो मैं आपको देने वाला हूँ लेकिन उससे पहले भी यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और से कर लिजएगा बेल आइकन आप ज़रूर कर दीजएगा और पुलिस भरती बोर से तमाम भरतियां जो आने कि मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन होता है तभी मैं आता हूं नहीं आता हूं और लगादार बच्चे computer operator वाले और पूंश रहते खासका और radio operator वाले कि सर एक तो रेडियो ओप्रेटर का गहना है कि इन्हों ने आहरता को लेके बहुत सारी चीजे कर दी और जो अभी कल परसों में एक आया सासना देश उसको लेके बच्चे और भी परिशान हो गए कि फिर जब इसके संकच के लिखा हुआ है तो वहां पर भाती बोर्ड देगा कि नहीं देगा एक चीज आप समझना कि बाकी जेकों पे जैसे यूपी ट्रीपल सी है या यूपी पी एससी है वहां पर बिभाग अलग है और भरती बोर्ड अलग है उन दोनों का संबंद केवल पेपर कंड़क्ट कराना से लेके है और ङूंको बच्चे दे लेना है विभागों को कि मैंटिपल न के अंदर है पुलिस भरती सी बोर्ड के है और फिलहाल में लगा था है पुलिसमाथीपल बोर्ड कैँश बता suppress जाता ने उसी दो है उसको इस तो जो बच्चे प्रिवियस्ली सेलेक्टेड हुए थे तो मुख्यमंत्री जी उनको नियुक्ति आदेस आवंटित कर रहे थे उन में पूरा का पूरा पूरा पूर्टी बोर्ड फसा हुआ था बाकी जगह पर क्या होता है जैसे यूपी ट्रिपल असी ने पेपर करा दिया अब मुख्यमंत्री जी नियुक्ति आदेस बाट रहे हैं तो उसमें यूपी ट्रिपल एसी उपी पेसी का कोई योगदान नहीं है वो बिभाग की लोग आते हैं वो निदेशाले की लोग आते हैं वो उनको दिलाते हैं अलग अलग बिभागों के लेकिन यहां पर क्या है यहां पर भलती बोर्ट की करमचारी ही दोड़े हुए हैं कि मुख्यमंत्री जी नियुक्ति आदेस बाट रहे हैं कहीं कुछ गरबड ना हो जाए लोगभावन के चक्कर वही लोग काट रहे हैं इस कारण में कारे तो दिले होगा ही होगा दूसरी बात एक बहुत बड़ी टोड़ा लगे हैं बात चीत करने में वह सबसे बड़ी बीड़ी कि पहले क्या होता था पहले और जो इनके फोन फर्म भर्मा बातिते वह करें नाम यह नहीं कहते लेकिन कभी दो यह करा ले देती अब इस बाद से क्या हुआ है इस बाद से भरती बोर्ड क्या चाहता है कि मेरा वर्कलोर थोड़ा सा कम हो और जो फॉर्म भी भरे वो जो कंपनी आए वही भरे और इसकी चक्र में आपके फॉर्म निकलने की डेट डिले हो रही है लेकिन इसका बिल्कुल यह मत में नहीं है दो भरतियों पर कारे सबस्यादा चल ला है एक आपका उत्तरपदिस को और कंप्यूटर ऑपरेटर तो यह दोनों वेकेंसी एक साथ आएंगी और इनकी हो सकता है निविदा आप साइट पर आपको दिखाई पड़े अगर भरती बोर्ड पर जैसी बात चल रह आप से मतलब नहीं है मतलब है निविदा हो ना कल्य नहीं कर रहा है तो इस अब से पहली मैंने बताई कूंप इसे काम भी हो रहे Kimberly की संग्यार टेले यह ऐसा तक मेरे पास सोच रहे हैं इसमें आपकी वेकंसी जाने वाले हैं दोनों एक साथ भी आ सकती हैं या पहले आपका यूपी कॉंस्टेबल और एक दो दिन बात आपका क्या आ जाएगी कंप्यूटर ऑपरेटर तो उसे लगदम साथ ही माना जाएगा तीसरी बात है कि वेडियो ऑपरेटर का ही पेपर होगा सबसे पहले जो पेपर होगा कारण भी इसका है 2022 में इसका फॉर्म सम्मिट करा लिया गया था अभी तक हुआ नहीं है और इसका कारण भी यह है कि अगले वस चुनावी वर्स है और दूसरी बात इनके पास कंपनी कहीं मिली भी नही सकते अब यह बढ़के करीबन साड़ी चार अजार पहुंच गए है और हो सकता है कि और भी अधियाचन आके यह बढ़ सकते तो इस पर भी अच्छी खासी वेकेंसी जा सकती है भी मेरी एक्जैक्ट फीगर नहीं है जो एक अनुमान है उसके विहाप में UPSI ASI की बात कर र सब्सक्राइब नहीं लग रहा है और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं फ्रेशर भी है देखो रेडियो ऑपरेटर की तो मैं बात इतना बोलूंगा कि अब आपको जितना है वो प्रैक्टिस करना आप में जो सक्थे इंपॉर्टन चीजे हैं वह साइंस तो साइंस के आपके आए आट पीम पर सपैसिली क्लास असी लिए लेकर आया गया है और वो क्लास्न आप क्या कर सकते हो देख सकतेओ आठ पीन्स क्लास परिक्ष्भाष कला स्यूतीग क्र्सक्राइब ओलिए एक बात जमन या आएगा तम मैं आपको इतना इतना सुचित कलू जहां तो अभी तो computer का नहीं निकलेगा लेकिन जब वेकंसी आ जाएगी तब हम प्रिटीम के सब विचार कर सकते हैं कि ऐसे बच्चे जो कंप्यूटर चाहते हैं उनको पुराना बैच कंप्रीट हो चुका है जो नया बैच आएगा वह भी आपको उसके बारे में सोचित किया जाएगा तो मेरे पास इतनी जानकारी थी उम्मीद है बहुत आपके इंदर जो आपको कि सदिती उसको सांत किया होगा बस आप इतना समझो कि आपको पढ़ते रहना 20 दिन में आपके पास कुछ न कुछ देखने मिल जाएगा फिर आपके पास समय नहीं मिलेगा ये भी समझना जब आ जाएगी ओldigt अपर समय नहीं मिलेगा तयारी करने का तो ये चीज़ आप संजो कि आपको विट करके समय व्रबात करने या कि तोड़ा सा मन को सांदोना देखे और मन को थोड़ा सा समझा कि कि हाँ भाई परिशान मतो आज नहीं तो गल पेपर होना ही है अपनी तैयारी जारी रखना है इसके अध्रिक देदे आपके कोई प्रशन हो तो आप सब्सक्राइब कर लिजेगा फिर मिलते हैं बहुत-बहुत धन्यवास अभी का बहुत-बहुत आप